नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है बिहार से, जहां पर उपेन्द्र कुशवाहा को लेकर के जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद Lalan Singh का बड़ा बयान सामने आया। Lalan Singh ने अपने बयान में कहा है कि उपेन्द्र कुशवाहा सिर्फ और सिर्फ एक एमएलसी हैं, वो जदयू के किसी भी पद पर नहीं है। उपेन्द्र कुशवाहा लगातार इस बारे में आरोप लगाते रहे हैं कि उनको जो वायदे करके उनको शामिल करवाया गया था जदयू में, उसमें से कुछ भी नहीं पूरा किया गया, उनको सिर्फ एमएलसी बना के रखा गया। जदयू में संसदीय बोर्ड जैसी कोई आ, कोई जैसा कोई पद नहीं था, उनको एक झुंझुना थमाया गया। और अब इसी के बाद जो है Lalan Singh का ये बड़ा बयान सामने आया। Lalan Singh ने अपने बयान में कहा है कि उपेन्द्र कुशवाहा सिर्फ और सिर्फ एमएलसी हैं। अभी हाल ही में जो चुनाव संपन्न कराए गए थे संगठन के, जिसमें उमेश कुशवाहा को प्रदेश की जिम्मेवारी दी गई थी, कई दूसरे प्रदेशों के नए अध्यक्ष बनाए गए थे। इसके साथ साथ Lalan Singh जो हैं उनको पार्टी का एक बार फिर से राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया। और इसी पर जो है Lalan Singh ने बयान दिया है कि जो नई कमेटी बनाई गई है उसमें उपेन्द्र कुशवाहा कहीं नहीं है। अब ये जानकारी भी उपेन्द्र कुशवाहा को नहीं है कि उपेन्द्र कुशवाहा को जो है एक तरीके से कहें कि जदयू से बाहर ही कर दिया गया, सिर्फ वो अब जदयू के प्राथमिक सदस्य के तौर पर हैं और एमएलसी हैं, पार्टी के किसी बड़े पद पर नहीं है उपेन्द्र कुशवाहा। आपको बताएं कि उपेन्द्र कुशवाहा और इस वक्त जदयू के बीच जो है वो जंग चल रही है, लड़ाई चल रही है, हक को लेकर के ये कहा जा रहा है कि धोखा हुआ है उपेन्द्र कुशवाहा के साथ में। तो दूसरी तरफ नीतीश कुमार और Lalan Singh समेत पूरी पार्टी गला फाड़ फाड़ के कह रही है कि उनका बहुत सम्मान हुआ। आज ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बांका में जो है उपेन्द्र कुशवाहा को लेकर बड़ा बयान दिया था। अपने बयान में नीतीश कुमार ने साफ साफ कहा था कि आ, मतलब उपेन्द्र कुशवाहा को जितना उन्होंने सम्मान दिया विधायक बनाने से लेकर के आज एमएलसी बनाने तक में, राज्यसभा जो सांसद हैं वो बनाने तक में, लेकिन जो है उन आ, उपेन्द्र कुशवाहा जो है आजकल क्या क्या बोल रहे हैं मालूम नहीं है। उपेन्द्र कुशवाहा पर एक तरफ जहां नीतीश कुमार हमलावर थे, वहीं दूसरी तरफ Lalan Singh जो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनका बड़ा बयान सामने आया है। इसके पहले भी Lalan Singh ने एक दिन पहले जो है जदयू कार्यालय में मीडिया से बातचीत करते हुए उपेन्द्र कुशवाहा पर आरोप लगाया था कि संसदीय बोर्ड के नेता के तौर पर उनसे कई बार राय मशवरा किया गया, चाहे वो राज्यसभा का उपचुनाव हो या फिर कुढ़नी उपचुनाव हो, इन चुनाव में उनसे चर्चा हुई, लेकिन वो झूठ बोल रहे हैं। उनका मन कहीं भी हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन कम से कम उनको झूठ नहीं बोलना चाहिए था। जदयू में उपेंद्र जो प्रकरण है वो उस वक्त और तेज हो गया जब उपेंद्र कुशवाहा ने एक चिट्ठी लिखी, जिस चिट्ठी में उन्होंने जदयू के नेताओं को मीटिंग में शामिल होने के लिए कहा कहा कि 19 और 20 फरवरी को आयोजित मीटिंग में तमाम लोग जदयू के पहुंचे क्योंकि जदयू को बचाना है। अब इस पर जो है जदयू के अंदर जो है वो घमासान मचा हुआ। इस चिट्ठी के बाद तुरंत Lalan Singh सामने आ गया और अब पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष का बड़ा बयान भी सामने आ चुका है कि अगर कोई गया तो उसकी खैर नहीं है। और अब ऐसे में Lalan Singh ने उपेन्द्र कुशवाहा को कहें कि एक तरीके से हाथ पकड़ के बाहर का रास्ता दिखा दिया है, बाहर कर दिया है, क्योंकि अब उपेन्द्र कुशवाहा संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भी नहीं है। हाल ही में जदयू के संगठन का चुनाव संपन्न कराया गया और उस चुनाव में Lalan Singh पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा नई टीम में कहीं भी नहीं है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।